रोंगटे खड़े कर देने वाली तस्वीरें सामने आई। वहां विमान को टो करने वाली गाड़ी में आग लगने से हड़कंप मच गया। बताया गया कि हादसे के वक्त वो गाड़ी एयर इंडिया के विमान को खींचकर रनवे की तरफ ले जा रही थी, तभी उससे लपटें निकलने लगी। विमान से कुछ फीट की ही दूरी पर लपटें उठती देख वहां मौजूद कर्मचारी भी सहम गए। हालांकि हिम्मत दिखाते हुए उन्होंने अपने स्तर पर आग बुझाने की कोशिश शुरू कर दी। तस्वीरों में कुछ कर्मचारी आग बुझाने वाले सिलेंडरों का इस्तेमाल करते नजर आए, लेकिन उनकी इस कोशिश से आग बुझने के बजाय और भड़क गई। हादसे के वक्त विमान गाड़ी के ठीक पीछे खड़ा दिखाई दिया। खबरों के मुताबिक उसमें पचासी लोग भी सवार थे। हालांकि बाद में किसी तरह आग को बुझा लिया गया और विमान या उसमें सवार यात्रियों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। सौ बात की एक बात है कि बड़े विमानों को एयरपोर्ट की पार्किंग से रनवे तक खींचकर ले जाना पड़ता है, जिसके लिए खास तरह के ट्रैक्टर का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे टो ट्रैक्टर को का टैग का टक कहा जाता है। और बताया गया कि एयर इंडिया का जो विमान मुंबई से जामनगर के लिए उड़ान भरने वाला था, उसमें यात्रियों के बैठने के बाद टो ट्रैक्टर से रनवे तक पहुंचाया जा रहा था और तभी टो ट्रैक्टर में आग लग गई, जिसे थोड़ी ही देर में बुझा दिया गया, लेकिन आग लगने की वजह अभी सामने नहीं आई। मध्य प्रदेश में बीते तीन दिनों में हुई बेमौसम बारिश और ओलों से राज्य के 18 जिलों के करीब 500 गांवों में फसलों को भारी नुकसान पहुंचा, जिनमें शिवपुरी जिला भी शामिल है, जहां का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें फसल बर्बाद होने से दुखी एक किसान कलेक्टर अक्षय सिंह और पूर्व विधायक महेंद्र सिंह यादव के सामने फूट फूट कर रोने लगा। ये लोग जिले के दीगोद गांव में फसलों को हुए नुकसान का जायजा लेने पहुंचे थे। तभी ये किसान पूर्व विधायक के पैरों में गिरकर मदद की गुहार लगाने लगा। ये देख वहां मौजूद पुलिस वालों ने फौरन उसे उठाकर ढांढस बंधाया। कमोबेश कुछ ऐसी ही तस्वीर हरदा से भी सामने आई और वहां भी तबाह फसलों को देखने के लिए जिले के अधिकारियों ने गांव का दौरा किया। लेकिन पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने आरोप लगाया कि राज्य सरकार ने अभी तक सर्वे का काम शुरू नहीं करवाया।
सर्वे का कुछ चालू भी नहीं हुआ, उसके लिए आदेश भी नहीं निकले, केवल शिवराज जी का बयान निकला।
पूर्व मुख्यमंत्री के इस आरोप को राज्य के कृषि मंत्री कमल पटेल ने खारिज कर दिया।
बहत्तर घंटे के अंदर सर्वे कराकर अधिसूचित करके किसानों को।
बड़ी खबर आई उत्तर प्रदेश से, जहां पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के पास बने भगवान परशुराम मंदिर के सामने लगा फरसा गिरना ही सियास गिरते ही सियासी बवाल मच गया। यह फरसा आठ दिन पहले ही लगा था और कहा जा रहा है कि तेज हवा की वजह से वो टूटकर गिर पड़ा, जिसके बाद बीजेपी ने समाजवादी पार्टी पर निशाना साध दिया, क्योंकि आठ दिन पहले एक बड़े कार्यक्रम में खुद अखिलेश यादव की मौजूदगी में यह फरसा लगाया गया था। यतेंद्र शर्मा और बता रहे हैं इस पर। यतेंद्र, फिर क्या हुआ?
जी किशोर, बिल्कुल पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के किनारे भगवान परशुराम की मूर्ति और उनके उनका जो अस्त्र है फरसा, उसका अनावरण किया था, लेकिन महज आठ दिन के बाद ही वो फरसा टूट कर गिर गया। इसको लेकर बीजेपी ने भी समाजवादी पार्टी पर, पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव पर तंज कसा है। साफ तौर पर आरोप लगाया बीजेपी प्रवक्ता ने कि इसमें भी घोटाला किया गया और जब और अब भगवान परशुराम का जो अस्त्र है, जो फरसा है, वो समाजवादी पार्टी का नाश करेगा। यानी कि साफ तौर पर तंज कसते कसते कहा है कि अब ये जो फरसा है वो समाजवादी पार्टी के लिए अब शकुन साबित होगा।
जो आठ दिन में नहीं टिका और टूटकर गिर गया, जिसके बाद सियासी बखेड़ा खड़ा हो गया। लखनऊ के पास गोसाईगंज में यह फरसा 2 जनवरी को लगाया गया था, जो आठ दिन बाद ही टूटकर जमीन पर गिर गया। यह फरसा भगवान परशुराम के मंदिर के सामने समाजवादी पार्टी की ओर से लगवाया गया था, जिसके लिए आठ दिन पहले यानी 2 जनवरी को एक कार्यक्रम हुआ था, जिसमें अखिलेश यादव शामिल हुए थे और उन्होंने मंदिर में पूजा की थी। लेकिन पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के पास लगा यह फरसा गिर गया, जिसके बाद समाजवादी पार्टी बीजेपी के निशाने पर आ गई।
मूर्ति में भी घोटाला कर देने का काम किया है। भगवान परशुराम की जो मूर्ति नहीं बना सकते, उस मूर्ति से फरसा टूट करके गिर गया। इस फरसे से ही समाजवादी पार्टी का नाश हो जाएगा।
कहा जा रहा है कि यह फरसा तेज हवा की वजह से गिरा, जिसके बाद आरोप लगा कि इसमें भ्रष्टाचार हुआ और खराब क्वालिटी का फरसा लगाया गया। वैसे फरसा टूटते ही यूपी में चुनाव से पहले भगवान परशुराम पर हो रही सियासत को और हवा मिल गई, क्योंकि माना जा रहा है कि इस बहाने से पार्टियाँ ब्राह्मण समुदाय के वोटरों को अपनी तरफ करने की कोशिश कर रही हैं। वैसे भगवान परशुराम पर सियासत पिछले साल अगस्त से तेज हुई, क्योंकि समाजवादी पार्टी की ओर से ऐलान किया गया था कि उत्तर प्रदेश के हर जिले में भगवान परशुराम की प्रतिमा लगाई जाएगी। इसे यूपी में होने वाले विधानसभा चुनाव से जोड़ा गया। यही नहीं, इसी महीने की 2 जनवरी को भगवान परशुराम की मूर्ति का अनावरण करने के बाद अखिलेश ने कहा था कि राज्य में उनकी सरकार आने पर भगवान परशुराम की जयंती की छुट्टी मिलेगी। यही नहीं, पिछले महीने शाहजहांपुर पहुँचे पीएम का कार्यक्रम वहाँ की जलालाबाद सीट पर रखा गया था, लेकिन एक हादसे की वजह से वो वहाँ नहीं जा पाए थे। इस विधानसभा क्षेत्र में भगवान परशुराम का मंदिर है और इसे उनकी जन्मस्थली कहा जाता है। पिछले कुछ समय से वहाँ के लोग जलालाबाद का नाम परशुरामपुरी करने की मांग भी कर रहे हैं। सौ बात की एक बात यह कि यूपी में ब्राह्मण समुदाय की आबादी 10 प्रतिशत के आसपास बताई जाती है, जो विधानसभा की लगभग चार दर्जन सीटों पर दबदबा रखते हैं और करीब 100 सीटों के चुनाव नतीजों में उलटफेर भी कर सकते हैं, जिसकी वजह से इस बार सभी दलों की नजर ब्राह्मण समुदाय को अपने पाले में खींचने पर है, जिसके लिए समाजवादी पार्टी ने पिछले साल परशुराम चेतना पीठ नाम का ट्रस्ट बनाया, जिसकी कमान अखिलेश सरकार के दो पूर्व मंत्रियों अभिषेक मिश्रा और संतोष पांडे के हाथों में, और उसी ट्रस्ट ने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के किनारे परशुराम का मंदिर बनाया था, जिसके सामने अड़सठ फीट ऊँचा फरसा लगाया गया, जो तेज हवा के साथ बारिश की मार नहीं झेल पाया और अब उसी जगह से समाजवादी पार्टी को ताने झेलने पड़ रहे हैं। अमेरिका के लॉस एंजलिस से रोंगटे खड़े कर देने वाला एक वीडियो सामने आया। वहाँ पुलिस की हिम्मत और समझदारी से एक पायलट की जान बच गई। बताया गया कि विमान में उड़ान भरते ही खराबी आ गई और वो रेल की पटरियों के बीच क्रैश हो गया, जिसकी जानकारी मिलते ही कुछ पुलिस वाले वहाँ पहुँचे और घायल पायलट को निकालने की कोशिश करने लगे। ठीक इसी वक्त एक ट्रेन को भी वहाँ से गुजरना था, जिसकी वजह से पुलिस वालों के पास चंद सेकंड का ही वक्त बचा था। हालाँकि उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और वो पायलट को विमान से निकालने में कामयाब हो गए। पुलिस वाले पायलट को लेकर कुछ फीट की दूरी पर ही पहुँचे थे कि ट्रेन भी पूरी रफ्तार से दौड़ते हुए वहाँ पहुँच गई। ट्रेन से टकराते ही विमान के परखच्चे उड़ गए और उसका मलबा दूर दूर तक बिखर गया।
इस हादसे का एक वीडियो भी सामने आया, जिसमें ट्रेन और उस छोटे विमान की टक्कर होती नजर आई। हालाँकि इस हादसे में पायलट बाल बाल बच गया और उसे मामूली चोटें ही आई। sau baat ki ek baat यह कि चार सीट वाला यह छोटा विमान लॉस एंजलिस के नजदीक ही एक एयरपोर्ट से उड़ा था, जिसमें सिर्फ पायलट ही मौजूद था, जो हादसे में घायल होने के बाद कॉकपिट से निकल नहीं पा रहा था। जबकि वहां पहुंचे पुलिस वालों ने उस रूट की सभी ट्रेनें रोकने का अलर्ट भी जारी किया था, लेकिन एक ट्रेन फिर भी उसी ट्रैक पर आ गई, जिसकी रफ्तार इतनी थी कि ब्रेक लगाने का मौका भी नहीं मिला। लिहाजा पुलिस वालों ने पायलट को खींचकर बाहर निकाला और घसीटते हुए पटरी से दूर कर दिया। समाजवादी पार्टी के नेता और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव ने बिना नाम लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लाल टोपी वाले बयान पर चुटकी ली।
जो सबसे बड़े नेता बीजेपी के, वो कहते समाजवादी पार्टी की ये लाल टोपी खतरनाक है। लाल टोपी से परेशान हो गए वो।
महाराष्ट्र के नागपुर में आरएसएस मुख्यालय पर आतंकी हमले की साजिश का पुलिस ने पर्दाफाश कर दिया और यह दावा किया कि बीते साल जुलाई की 13 और 14 तारीख को आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद के एक सदस्य ने आरएसएस मुख्यालय की रेकी की थी। बताया गया कि जम्मू कश्मीर का रहने वाला वो आतंकी इस फिराक में था कि मौका मिलते ही वो दफ्तर पर दूर से ही हमला कर दे, लेकिन आरएसएस मुख्यालय के बाहर पुलिस के कड़े सुरक्षा इंतजाम देखकर वो वहां से चला गया था। दावा है कि उसके बाद वो आतंकी डॉक्टर हेडगेवार स्मृति भवन गया था, जहां उसने इलाके का एक वीडियो रिकॉर्ड किया। बताया गया कि उसके अगले दिन वो दिल्ली के रास्ते जम्मू कश्मीर लौट गया था और अब खबर है कि नागपुर पुलिस जल्द ही जैश ए मोहम्मद के इस आतंकी से पूछताछ के लिए उसकी ट्रांजिट रिमांड की मांग करेगी, जिसके तहत आरोपी को एक राज्य से दूसरे राज्य की पुलिस को सौंपा जा सकता है। सुरक्षा बल ने जम्मू कश्मीर में दो और आतंकी ढेर कर दिए। जम्मू कश्मीर के कुलगाम में हुई मुठभेड़ में कुल दो आतंकी मारे गए। इनमें एक आतंकी इमाद भी शामिल है, जिसने पिछले महीने पुलवामा में एक पुलिस वाले पर हमला किया था। दिल्ली में राजपथ पर गणतंत्र दिवस की तैयारियां शुरू हो गईं। वहां सेना के बैंड दस्ते ने अभ्यास किया। पश्चिम बंगाल में कुछ पुलिस वालों को कोरोना होने के बाद कोलकाता पुलिस ने एक नई पहल की। वहां अब थाने जाने के बजाय व्हाट्सएप के जरिए भी शिकायत दर्ज की जा सकेगी। इसके लिए हर थाने को एक स्मार्टफोन दिया जाएगा।
कोलकाता पुलिस ने जो काम किया है बहुत ही अच्छा किया है। लोगों को अभी थाना जाने की जरूरत नहीं पड़ता है।
गुजरात के अमरेली में पुलिस ने नकली शराब बनाने वाली नौ भट्टियां पकड़ी। पुलिस ने वहां ड्रोन कैमरों की मदद से यह कार्रवाई की और कई आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। पंजाब में पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की पार्टी पंजाब लोक कांग्रेस को चुनाव चिन्ह मिल गया। उनकी पार्टी को चुनाव आयोग ने हॉकी स्टिक का चिन्ह दिया।
बिहार में लगातार बढ़ रहे कोरोना मामलों के बाद वहाँ के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे पटना के कई इलाकों में गए और लोगों से हाथ जोड़कर कोरोना वैक्सीन लगवाने की अपील की।
टीका नियत समय पर जरूर लें, सबसे जरूरी काम। दूसरा, मास्क जरूर लगाएँ।
मौसम से जुड़ी बड़ी breaking news आ रही है। इस बार एक नहीं बल्कि दो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से मौसम का मिजाज पूरी तरह बदला हुआ है उत्तर भारत में। मौसम विभाग के मुताबिक इस बार बहुत कम अंतराल में दो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आए, जिनकी वजह से पहाड़ों पर लगातार बर्फबारी जारी है और कई मैदानी इलाके बेमौसम बारिश की मार झेल रहे हैं। दिल्ली समेत कई शहरों में दो दिन तक भारी बारिश हुई, बारिश का कई साल का रिकॉर्ड तक टूट गया। मौसम के इस बदले मिजाज की वजह से ही कई मैदानी इलाकों का तापमान भी काफी गिर चुका है, जबकि बिहार, ओडिशा और पश्चिम बंगाल में बारिश के साथ ओले गिरने की चेतावनी जारी की गई है। अभिषेक पांडे और बता रहे हैं इस पर। अभिषेक, और क्या पता चल रहा है?
जी किशोर, उत्तर भारत में जिस तरीके से ठंड बढ़ी है उसके पीछे मौसम वैज्ञानिक मानते हैं कि लगातार हो रही बारिश और कई जगहों पर ओले पड़े हैं और बर्फ पड़ी है, इसके कारण ठंड काफी ज्यादा बढ़ गई है। दिल्ली हो, एनसीआर की बात हो या आसपास के कई राज्य बुरी तरीके से ठंड से प्रभावित हैं और ये ठंड से निजात तुरंत नहीं मिलने वाली है। और मौसम विभाग ने माना है कि आने वाले समय में तीन राज्य उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और बिहार में भी इसमें बारिश हो सकती है और इन तीनों राज्यों में बारिश होने की वजह से ठंड काफी तेजी के साथ आने वाले समय में भी रहने वाली है।
दिल्ली समेत पूरे एनसीआर में मौसम ने ऐसी करवट ली कि लगातार दो दिन तक लोगों को सूरज के दर्शन नहीं हुए। मौसम का मिजाज इसलिए बदला क्योंकि दिल्ली के आसमान में एक साथ एक से ज्यादा वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पहुँच गए, जिन्होंने दिल्ली के लोगों को ठिठुरने पर मजबूर कर दिया। साल के अभी तक के दिनों की बात करें तो 2022 में जनवरी का महीना पिछले 27 साल का सबसे ठंडा जनवरी का महीना रहा है। शनिवार को तो जितनी बारिश दिल्ली में हुई, पिछले 22 साल में जनवरी के महीने में किसी एक दिन में इतनी बारिश पहले कभी नहीं हुई थी। पिछले 80 दिनों में दिल्ली और एनसीआर के लोगों के लिए इससे साफ हवा भी पहले कभी नहीं मिली थी। रविवार के दिन तो दिल्ली में एक्यूआई केवल 50 के करीब ही बना रहा। लोगों के लिए राहत की बात यह रही कि सोमवार के दिन सूरज भी खिला और तापमान भी सामान्य से करीब तीन डिग्री ज्यादा रहा, जिससे लोगों की ठिठुरन भी कम हुई। लेकिन मौसम की उल्टी चाल केवल यहीं तक नहीं थी, बल्कि आगे भी पहाड़ों पर बर्फबारी और मैदानों में बारिश की चेतावनी कई राज्यों के लिए जारी की गई है। और इस चेतावनी की वजह बने वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, जिसका मतलब है कि वेस्ट में यानी पश्चिम दिशा में होने वाली कुछ ऐसी गड़बड़ी जिसका असर हमारे मौसम पर हो रहा है। दिल्ली आया कहें कि पूरे उत्तर भारत के मौसम पर सबसे बड़ा असर किसी का होता है तो वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का ही होता है। इसी की वजह से पहाड़ों पर बर्फबारी भी होती है और इसी के कारण मैदानी इलाकों में बारिश होती है या बर्फीली हवाएँ भी चलती हैं। भारत के पश्चिमी दिशा में यूँ तो पाकिस्तान है, लेकिन ये डिस्टर्बेंस पाकिस्तान में नहीं बल्कि उससे भी काफी दूर से भूमध्य सागर से उठ रहा, उठकर आता है।
ज्यादातर तो ये भूमध्य सागर से ही उठता है, कभी-कभी अटलांटिक महासागर से भी उठता है। वहां ये गड़बड़ी नहीं होती, बल्कि कम दबाव का क्षेत्र होता है जो समुद्र के ऊपर आमतौर पर बनता ही रहता है। लेकिन वहां से उठने वाली हवाएं पूर्व की ओर चलते हुए अफगानिस्तान और पाकिस्तान को पार करते हुए भारत पहुंचती हैं और भारत के उत्तरी हिस्से पर असर डालती हैं। और भारत पर इसका असर केवल जम्मू कश्मीर, हिमाचल या उत्तराखंड के पहाड़ों तक नहीं होता, बल्कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की ताकत पर निर्भर करता है और कई बार तो इनका असर बंगाल तक के मौसम को बदल देता है। लेकिन इस बार मौसम के पलटने की वजह केवल वेस्टर्न डिस्टर्बेंस नहीं, बल्कि एक से ज्यादा वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का एक साथ आना है। मौसम विभाग के मुताबिक बेहद कम अंतराल पर एक साथ दो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आए, जिन्होंने उत्तर पश्चिम भारत के मौसम पर असर डाला। दोनों वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक साथ आने की वजह से पहाड़ी इलाकों में भारी बर्फबारी हुई और बर्फबारी का यह दौर लंबा भी चला, जबकि उसी के असर की वजह से मैदानी इलाकों में भारी बारिश हुई और तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई। अनुमान है कि आने वाले तीन दिनों में बिहार, ओडिशा और पश्चिम बंगाल में भारी बारिश हो सकती है। ओडिशा में तो ओले गिरने का भी अनुमान जताया गया है, जिसकी वजह से तापमान में करीब तीन डिग्री तक की गिरावट आएगी। sau baat ki ek baat यह कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का दोहरा हमला एक साथ बीते एक महीने में दूसरी बार हुआ है, जिसे ग्लोबल वार्मिंग का असर माना जा रहा है। और भारत में मुसीबत यह है कि उत्तर पश्चिम भारत में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के साथ ही बंगाल की खाड़ी में भी हलचल मची हुई है, जिसकी वजह से पूर्व और दक्षिण भारत में भी आंधी बारिश और ओले गिरने का संकट गहराया हुआ है, जहां मौसम विभाग ने अगले बहत्तर घंटे का येलो अलर्ट जारी कर दिया है। महिलाओं को 40 प्रतिशत टिकट देने के मुद्दे पर मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता कमलनाथ की पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी से अलग राय सामने आई।
केवल उनको ये अधिकार दे देना टिकट का, इससे काम नहीं चलेगा। अभी प्रदेश कांग्रेस कमेटी में इसकी चर्चा करेंगे, जहां सहमति बनेगी वो हम करेंगे।
विवादास्पद तरीके से महिला के बाल काटने के आरोप में घिरे मशहूर हेयर स्टाइलिस्ट जावेद हबीब के खिलाफ देश के कई शहरों में विरोध बढ़ता जा रहा है। दिल्ली और मध्य प्रदेश के बाद अब छत्तीसगढ़ में भी बीजेपी के कुछ कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन कर अपना गुस्सा जताया और इन लोगों ने रायपुर के राजेंद्र नगर इलाके में जावेद हबीब के नाम से चलने वाले एक सैलून के बोर्ड पर कालिख पोत दी, जिसकी जानकारी मिलने के बाद इसी नाम से रायपुर में चलने वाले दूसरे सैलून मालिकों ने अपनी दुकानें बंद कर दी। मुंबई के भायखला इलाके से डरा देने वाली कुछ तस्वीरें सामने आई। वहां लकड़ी के एक गोदाम में इतनी भीषण आग लग गई कि उसे बुझाने में फायर ब्रिगेड के कर्मचारियों के हाथ पांव फूल गए। बताया गया कि सुबह करीब छह बजे यह आग भड़की, जब आसमान में घुप अंधेरा छाया हुआ था, लेकिन इस खबर को फैलने में देर नहीं लगी। यही वजह रही कि उसे बुझाने का काम भी जल्द ही शुरू हो गया। फायर ब्रिगेड की टीम वहां पहुंच गई, लेकिन गोदाम से उठ रही आग की ऊंची ऊंची लपटों को देखकर सब लोग हक्के बक्के रह गए। अंधेरे में लाल लपटों के साथ उठ रहे धुएं ने सबको डरा कर रख दिया। फिर भी दमकल कर्मियों ने हार नहीं मानी और वो अपने काम में जुट गए। अंधेरे से उजाला हो गया, लेकिन आग पूरी तरह बुझने में नहीं आई।
अपने तमाम जवान देखिए अभी भी पूरी जो स्थिति देखिए लकड़ी के गोदाम की तमाम जो सामान है वो जलकर खाक हो चुके हैं।
गोदाम में लगी आग को बुझाने के लिए एक के बाद एक दमकल की कई गाड़ियाँ वहाँ बुलानी पड़ी। पानी का भी बराबर इंतजाम किया गया।
आठ फायर इंजन और दस वाटर टैंकर इतनी गाड़ियाँ मौजूद है।
बताया गया कि आग को तो कड़ी मेहनत के बाद बुझा लिया गया, लेकिन तब तक उस गोदाम के आसपास मौजूद दूसरे गोदाम भी लपटों से घिर चुके थे। जिस लकड़ी के गोदाम में आग लगी थी वो तो पूरी तरह जलकर राख हो ही गया, बाकियों को भी काफी नुकसान पहुँचा। सौ बात की बात है कि भायखला दक्षिण मुंबई में है, जहाँ मुस्तफ़ा बाजार में लकड़ी, प्लाईवुड वगैरह की थोक मंडी है और उसी मुस्तफ़ा बाजार में सुबह लगभग छह बजे लकड़ी के एक गोदाम में आग लगी, जिसकी चपेट में आसपास की दुकानें भी आ गई। पिछले हफ्ते से ऑस्ट्रेलिया के एक डिटेंशन सेंटर में कैद सर्बिया के टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच को मेलबर्न की एक अदालत से बड़ी राहत मिली और कोर्ट ने ऑस्ट्रेलिया की सरकार के उनका वीजा रद्द करने का फैसला पलट दिया। इतना ही नहीं, जज ने यह भी कहा कि उनका आदेश सुनाने के आधे घंटे के अंदर वर्ल्ड नंबर वन खिलाड़ी को डिटेंशन सेंटर से रिहा कर दिया जाए। असल में 17 जनवरी से ऑस्ट्रेलियन ओपन शुरू होने वाला है और पिछली बार भी इस खिताब को जीतने वाले नोवाक जोकोविच ही थे। ऐसे में वो अपना टाइटल बरकरार रखने के लिए 5 जनवरी को ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न एयरपोर्ट पर उतरे, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने उनका वीजा रद्द कर दिया और उन्हें डिटेंशन सेंटर में भेज दिया गया, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में उसी शख्स को एंट्री मिल सकती है जिसने कोरोना की वैक्सीन लगवाई हो, और नोवाक जोकोविच ने टीका नहीं लगवाया। लेकिन जोकोविच का दावा है कि 30 दिसंबर को ही टेनिस ऑस्ट्रेलिया ने उन्हें कोरोना वैक्सीन लगवाने से छूट दे दी थी, क्योंकि दिसंबर में ही वो कोरोना से ठीक हुए थे। जोकोविच का ये तक कहना है कि ऑस्ट्रेलिया के गृह मंत्रालय ने भी उनकी एंट्री को हरी झंडी दी थी, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की सरकार ने दावा किया कि जोकोविच को कोरोना वैक्सीन लगवाने से मिली छूट वैध नहीं थी, इसलिए उनका वीजा रद्द किया गया। हालाँकि अब भी यह साफ नहीं है कि जोकोविच ऑस्ट्रेलियन ओपन खेल पाएँगे या नहीं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के इमिग्रेशन मिनिस्टर अब भी अपनी ताकत का इस्तेमाल करके उनका वीजा फिर कैंसिल कर सकते हैं। वहीं नोवाक जोकोविच के हक में फैसला आते ही ऑस्ट्रेलिया में उनके समर्थक सड़कों पर उतर आए। वो मेलबर्न में जोकोविच की लीगल टीम के दफ्तर के बाहर जुट गए और फिर भीड़ इतनी बेकाबू होने लगी कि ऑस्ट्रेलिया की पुलिस से वो संभाले नहीं संभले। टेनिस खिलाड़ी के समर्थकों को तितर-बितर करने के लिए पुलिस को पेपर स्प्रे का इस्तेमाल करना पड़ा, तो प्रदर्शनकारियों ने पुलिस पर पानी की बोतलें और कई चीजें उठाकर फेंक दी। जोकोविच के समर्थक इतने आग बबूला थे कि वो पुलिस से भिड़ तक गए। नतीजा यह हुआ कि पुलिस ही उल्टे पांच पीछे जाती देखिए, और जोकोविच के समर्थक उसके पीछे पीछे चलते नजर आए।
sau baat ki ek baat यह कि दुनिया के नंबर एक टेनिस खिलाड़ी जोकोविच अपने ही देश में सरकार के निशाने पर आ गए थे जब उन्होंने वैक्सीन लगवाने का फैसला लोगों की मर्जी पर छोड़ने की वकालत की थी और तभी से उन पर आरोप लग रहा था कि वो वैक्सीन के बारे में लोगों को गुमराह कर रहे हैं, जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया का वीजा ये बताकर हासिल किया था कि वो कोरोना से ठीक हो चुके हैं, जबकि जिन दिनों उन्होंने कोरोना की चपेट में आने का दावा किया था उसी दौरान बिना मास्क लगाए कई कार्यक्रमों में हिस्सा लेने की उनकी तस्वीरें भी सामने आई थी, जो ऑस्ट्रेलिया में उनका वीजा रद्द होने की वजह मानी गई। गोवा में बीजेपी को झटका लगा। गोवा चुनाव के बीच दो बीजेपी विधायकों ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा देने वालों में वहां के मंत्री माइकल लोबो भी शामिल हैं। चर्चा है कि लोबो जल्द कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं।
Today I have resigned as a minister in this cabinet.
Rajasthan सरकार ने राज्य में कोरोना के एंटीजन टेस्ट की कीमत तय कर दी। अब वहां निजी लैब एंटीजन टेस्ट के लिए पचास रुपए से ज्यादा नहीं वसूल सकेंगी। पंजाब के मोगा में एक मोटरसाइकिल पर बैठा आदमी सीएम चरणजीत सिंह चन्नी के काफिले के सामने गिर गया, जिसके बाद मुख्यमंत्री ने अपना काफिला रुकवाया और घायल की मदद की। मध्य प्रदेश के कृषि मंत्री कमल पटेल ने भोपाल में सड़क हादसे में जख्मी हुए एक शख्स की मदद की और उसे अपनी गाड़ी से अस्पताल लेकर पहुंचे।
मंत्री जी ने उठा के ना फिर मुझे कार में बिठाया और उनके अफसरों ने मुझे उठाया था।
हादसा राजभवन के पास हुआ, जहां एक कार ने एक लड़के को टक्कर मार दी और वहां से गुजर रहे कमल पटेल ने उसे घायल हालत में सड़क पर पड़ा देखा, जिसके बाद उन्होंने इसका इलाज करवाया।
ये जिम्मेदारी है एक नागरिक को और हर व्यक्ति को करना चाहिए।
बुलीबाई ऐप केस में गिरफ्तार आरोपी विशाल कुमार झा की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई, जिसके बाद उसे मुंबई के क्वारंटीन सेंटर में भर्ती करा दिया गया। उत्तर प्रदेश के हापुड़ से एक चौंकाने वाला वीडियो सामने आया। वहां कुछ लोगों ने एक दुकान में घुसकर मारपीट की। बताया गया कि दोनों गुटों के बीच पैसों के लेन देन का विवाद था और इसी वजह से कुछ लोगों ने दुकान पर हमला कर दिया। इस घटना का एक वीडियो भी सामने आया, जिसमें चार लोग एक मोटरसाइकिल पर सवार होकर वहां पहुंचते दिखे। जल्द ही वो दुकान के अंदर घुस गए और वहां मौजूद कर्मचारी से मारपीट करने लगे। हमलावरों ने उसे दुकान से नीचे सड़क पर खींच लिया और जमकर पिटाई की। इस दौरान वहां कई लोग मौजूद थे, लेकिन हमलावरों पर किसी का खौफ नहीं दिखा। वो बीच सड़क पर गुंडागर्दी करते रहे। बाद में कुछ लोगों ने बीच बचाव की कोशिश की और कर्मचारी को उनके कब्जे से छुड़ाकर दूर हटा दिया। खबर है कि यह वीडियो दो दिन पुराना है, जिसके सामने आने के बाद पुलिस भी कार्रवाई में जुट गई। sau baat ki ek baat यह कि हापुड़ में मारपीट का जो वीडियो वायरल हुआ उसमें साफ दिखा कि दबंगों ने दुकान में घुसकर मारपीट की, लेकिन पुलिस ने इस मामले में तीन युवकों पर सिर्फ आईपीसी की धारा एक सौ इक्यावन के तहत कार्रवाई की, जिसका इस्तेमाल उन लोगों के खिलाफ किया जाता है जिनसे शांति व्यवस्था को खतरा हो, जिसमें थाने से ही आरोपियों को जमानत देने का प्रावधान भी है।
बिहार के छपरा से चौंकाने वाली कुछ तस्वीरें सामने आई। वहाँ एक वार्ड सदस्य ने अपनी जीत की खुशी में पार्टी रखी, जिसमें पिस्तौल से पैसे लुटाए गए। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा, जिसमें दो लड़कियाँ स्टेज पर नाचती नजर आईं। उन्हें पूरे जोश में नाचता देख उस पार्टी में शामिल लोगों ने उन पर पैसों की बारिश कर दी, लेकिन उन लोगों का उन लड़कियों पर पैसे लुटाने का तरीका थोड़ा अलग रहा। कुछ लोग पिस्तौल में रुपए फंसाकर स्टेज पर नाच रही उन लड़कियों को देते दिखाई दिए। पंजाब में प्रधानमंत्री की सुरक्षा में हुई चूक की जाँच के लिए सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज की अगुवाई में कमेटी बनेगी। इस मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई, जिसमें अदालत ने कहा कि इस मामले की जाँच के लिए एक कमेटी बनेगी, जिसकी अगुवाई सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज करेंगे और अपनी रिपोर्ट अदालत को सौंपेंगे। इससे पहले मामले पर सुनवाई के दौरान पंजाब सरकार की ओर से कहा गया कि उसे केंद्र की कमेटी पर भरोसा नहीं है, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उसने जो कमेटी बनाई है उसकी जाँच पूरी होने तक पंजाब के अधिकारियों पर कार्रवाई नहीं होगी, क्योंकि ये प्रधानमंत्री की सुरक्षा का मामला है और इसे हल्के में नहीं ले सकते। इस मामले पर सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट के सेक्रेटरी जनरल ने शिकायत की कि वकीलों को फोन पर धमकी मिल रही है और आरोप लगाया कि सुप्रीम कोर्ट पर इस मामले की सुनवाई नहीं करने का दबाव बनाया जा रहा है, जिसकी शिकायत पुलिस में दर्ज कराई गई। उत्तर प्रदेश के पीलीभीत से एक हैरान करने वाला वीडियो सामने आया। वहाँ एक निजी अस्पताल में एक मरीज की मौत हो गई, जिसके बाद उसके परिजनों और अस्पताल के कुछ कर्मचारियों के बीच मारपीट हुई। मारे गए आदमी के परिवार ने अस्पताल पर इलाज में लापरवाही का आरोप लगाया, जिसके बाद वहाँ हंगामा खड़ा हो गया। इस घटना का एक वीडियो भी सामने आया, जिसमें कुछ लोग मारे गए आदमी के परिवार वालों को अस्पताल से बाहर धक्का देते दिखे। इसके बाद दोनों पक्षों के बीच वहीं मारपीट शुरू हो गई। इतना ही नहीं, मारपीट कर रहे उन लोगों ने महिला तक को नहीं बख्शा। अस्पताल के गेट पर काफी देर तक यह मारपीट चलती रही और बाद में दोनों पक्षों ने एक दूसरे के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। sau baat ki ek baat यह कि पीलीभीत के अस्पताल में लगभग 24 घंटे इलाज के बाद लड़के की मौत हो गई थी, जिसके घर वालों का आरोप है कि शव देने से पहले अस्पताल के कर्मचारियों ने पचास हजार रुपए जमा कराने को कहा, जबकि लड़के को भर्ती कराते समय पैंतीस हजार रुपए एडवांस जमा कराए गए थे और इलाज में खर्च पर ही कहा सुनी हुई, जो मारपीट में बदल गई, जिसके लिए अस्पताल प्रबंधन ने लड़के के घर वालों को जिम्मेदार बताते हुए जवाबी मुकदमा भी दर्ज करा दिया। मध्य प्रदेश के दमोह में शराब कारोबारी और कांग्रेस नेता शंकर राय के ठिकानों पर छापेमारी के दौरान पानी की टंकी से नोटों से भरा एक बैग निकाला गया, जिसके अंदर मौजूद नोटों को सुखाने के लिए हेयर ड्रायर का इस्तेमाल करना पड़ा। इस घटना का एक वीडियो वायरल हुआ, जिसमें आयकर विभाग के दो कर्मचारी नोट सुखाने में जुटे दिखाई दिए। एक कर्मचारी नोटों को हेयर ड्रायर की मदद से एक बड़े बर्तन में सुखाता नजर आया, तो वहीं दूसरा कर्मचारी नोटों को सुखाने के लिए उस पर प्रेस करता दिखा। बताया गया कि उस बैग में 75 लाख रुपए थे, जिन्हें बचाने के लिए घर वालों ने उसे पानी की टंकी में फेंक दिया था। हालाँकि बाद में आयकर विभाग की टीम ने उस बैग को ढूंढ निकाला। बताया गया कि यह छापेमारी 6 जनवरी को शुरू हुई थी और उसके दो दिन बाद तक, यानी 8 जनवरी तक चलती रही। इस दौरान वहाँ से साढ़े आठ करोड़ रुपए कैश, साढ़े पाँच करोड़ के गहने, दो दर्जन से ज्यादा महँगी गाड़ियाँ बरामद हुई।
टैंक से बैग निकाला जा रहा है पैसों से भरा।
की बात करें। मैं तो मैं तो यहाँ पर ही हूँ अभी, मैंने ऐसा कोई वीडियो अभी देखा नहीं है।
मुंबई में ट्रैफिक की परेशानी दूर करने के लिए बनाई जा रही कोस्टल रोड का एक हिस्सा पूरा हो गया। दो किलोमीटर लंबी सुरंग का काम पूरा होने पर बड़ा जश्न मनाया गया, जिसमें मुंबई के नगर निगम बीएमसी की मेयर समेत तमाम अफसर शामिल हुए। एक बहुत बड़ी मशीन के जरिए सुरंग बनाने का काम किया जा रहा था। जैसे ही आखिरी पत्थरों को गिराते हुए मशीन बाहर निकलते हुए दिखने लगी, आसमान में गुब्बारे उड़ाए जाने लगे। छोटे छोटे रंग बिरंगे कागज के टुकड़े भी हवा में उड़ने लगे। ढोल की थाप के साथ शंख बजने लगा। देशभक्ति के नारे लगाए जाने लगे। इससे पहले मुंबई की मेयर ने बाकायदा पंडित बुलाकर पूजा करवाई और घंटा बजाकर कार्यक्रम शुरू करवाया। मेयर किशोरी पेडनेकर के मुताबिक इस प्रोजेक्ट का सपना उद्धव ठाकरे ने उस वक्त देखा था जब वो मुख्यमंत्री नहीं थे।
इतना दुर्लभ योग है कि जिन्होंने पक्ष प्रमुख करके सपना देखा और मुख्यमंत्री बन के कंप्लीट कर रहे हैं।
बीएमसी ने इस प्रोजेक्ट का एक एनिमेशन वीडियो भी जारी किया। वीडियो के जरिए समझाया गया कि इस कोस्टल रोड के बनने से मुंबई के ट्रैफिक पर क्या असर पड़ेगा। दावा है कि समुद्र के नीचे से गुजरने वाली ये रोड मुंबई के एक छोर से दूसरे छोर तक पहुंचेगी और योजना के मुताबिक 2023 तक ये प्रोजेक्ट पूरा भी हो जाएगा। ये काम कितना मुश्किल है इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि जिस सुरंग को बनाने का काम पूरा हुआ वो केवल दो दो किलोमीटर लंबी है, लेकिन उसे बनाने में एक साल लग गया। और जिस प्रोजेक्ट को बनाने का काम 2023 में पूरा होगा उसकी कुल लंबाई केवल साढ़े दस किलोमीटर ही है, लेकिन इस छोटी सी दूरी में तीन इंटरचेंज बनेंगे और चार पार्किंग बनाई जाएँगी। मुंबई के प्रियदर्शनी पार्क से समुद्र के नीचे से टनल बनाई गई है जो मालाबार हिल पहाड़ी के नीचे से निकाली गई है। यही वो टनल है जिसका एक हिस्सा बनकर पूरा हुआ है, जिसकी चौड़ाई है करीब 25 मीटर, जिसका एक हिस्सा पूरा हो चुका है और दूसरा हिस्सा बनाने का काम भी शुरू हो गया। समुद्र में एक दीवार तैयार की जा रही है जिसकी लंबाई करीब साढ़े सात किलोमीटर होगी। समुद्र में इस प्रोजेक्ट के लिए लंबे वक्त से पिलर लगाने का काम भी किया जा रहा है। दावा किया जा रहा है कि इसके लिए वर्ल्ड क्लास तकनीक का इस्तेमाल किया जा रहा है। sau baat ki ek baat यह कि मुंबई में कोस्टल रोड प्रोजेक्ट के जरिए मरीन ड्राइव को वर्सोवा से जोड़ने का टारगेट है, जिसमें एक हिस्सा मरीन ड्राइव से वर्ली तक है, फिर वर्ली से बांद्रा तक सी लिंक पहले से बना हुआ है और बांद्रा से वर्सोवा तक कोस्टल रोड बनाई जा रही है, जिसमें लगभग तेरह हजार करोड़ की लागत आएगी। लेकिन इस कोस्टल रोड की खासियत यह है कि इस पर आने जाने वालों से कोई टोल नहीं वसूला जाएगा।
दक्षिण पश्चिमी फ्रांस में बाढ़ से हालात बिगड़ गए। ऊंचाई वाले इलाकों में हुई भारी बारिश के बाद वहाँ से बहने वाली एक नदी उफान पर आ गई और उसका पानी किनारे तोड़कर बहने लगा। बाढ़ की डरा देने वाली तस्वीरें भी सामने आई, जिसमें पानी नदी किनारे मौजूद इमारतों से टकराता नजर आया। रिहायशी इलाकों से गुजरने वाली नदी का ये रूप देख लोग भी सहम गए। लहरें इतनी तेज थीं कि उन्हें देखकर लगा जैसे वो सब कुछ बहा ले जाएँगी। लोगों के घरों में भी पानी भर गया। हालात को देखते हुए वहाँ रेड अलर्ट भी जारी कर दिया गया। नीतीश कुमार को कोरोना हो गया। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई, जिसके बाद वो घर पर क्वारंटीन हो गए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने काशी विश्वनाथ मंदिर के पुनर्निर्माण के काम में लगे 100 लोगों को जूट से बने जूते भेजे। ये तोहफे तब भेजे गए जब पीएम को यह पता चला कि इन लोगों ने मंदिर की वजह से वहाँ नंगे पैर काम किया। ड्रग्स केस में घिरे अकाली दल के नेता बिक्रम सिंह मजीठिया को पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट से फ़िलहाल अग्रिम जमानत मिल गई। हालाँकि अदालत ने उन्हें बुधवार तक जाँच में शामिल होने को कहा। कानपुर में जीएसटी इंटेलिजेंस की एक टीम शिखर पान मसाला ग्रुप के दफ्तर पहुँची और इस कंपनी का कामकाज देखने वाले दो अधिकारियों, अनिल अग्रवाल और पवन मित्तल से पूछताछ की। दक्षिण भारतीय फ़िल्मों के अभिनेता सिद्धार्थ विवादों में घिर गए। उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी की सुरक्षा से जुड़ा ट्वीट करने के लिए साइना नेहवाल पर विवादास्पद टिप्पणी कर दी। इसके बाद राष्ट्रीय महिला आयोग ने महाराष्ट्र पुलिस को इस मामले में एफआईआर दर्ज करने को कहा। हालाँकि फिर विवाद बढ़ने पर सिद्धार्थ ने सफ़ाई दी कि उनके शब्द को गलत तरीके से लिया गया। मध्य प्रदेश में बीते तीन दिनों में हुई बेमौसम बारिश और ओलों से राज्य के 18 जिलों के करीब 500 गाँवों में फ़सलों को भारी नुकसान पहुँचा, जिनमें शिवपुरी जिला भी शामिल है, जहाँ का एक वीडियो तेज़ी से वायरल हो रहा है, जिसमें फ़सल बर्बाद होने से दुखी एक किसान कलेक्टर अक्षय सिंह और पूर्व विधायक महेंद्र सिंह यादव के सामने फूट फूट कर रोने लगा। ये लोग ज़िले के दीगोद गाँव में फ़सलों को हुए नुकसान का जायजा लेने पहुँचे थे। तभी ये किसान पूर्व विधायक के पैरों में गिरकर मदद की गुहार लगाने लगा। ये देख वहाँ मौजूद पुलिस वालों ने फ़ौरन उसे उठाकर ढांढस बंधाया। कमोबेश कुछ ऐसी ही तस्वीर हरदा से भी सामने आई और वहाँ भी तबाह फ़सलों को देखने के लिए ज़िले के अधिकारियों ने गाँव का दौरा किया। लेकिन पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने आरोप लगाया कि राज्य सरकार ने अभी तक सर्वे का काम शुरू नहीं करवाया।
सर्वे का कुछ चालू भी नहीं हुआ, उसके लिए आदेश भी नहीं निकले, केवल शिवराज जी का बयान निकला।
पूर्व मुख्यमंत्री के इस आरोप को राज्य के कृषि मंत्री कमल पटेल ने खारिज कर दिया।
बहत्तर घंटे के अंदर सर्वे कराकर अधिसूचित करके किसानों को राहत दी जाएगी।
कमल पटेल ने भी माना कि ओलों की वजह से सबसे ज़्यादा नुकसान गेहूँ, चना और सरसों की फ़सल को हुआ। सौ बात की बात यह कि मध्य प्रदेश के मालवा निमाड़, बुंदेलखंड और ग्वालियर चंबल के इलाकों में चार दिन पहले बारिश और ओले गिरने का दौर शुरू हुआ, जिसकी वजह से लगभग 18 जिलों में फ़सलों को नुकसान पहुँचा। और बताया गया कि जिन इलाकों में ओले गिरे वहाँ गेहूँ, सरसों, चना, मटर और अरहर की फ़सल करीब पूरी तरह बर्बाद हो चुकी है, जिनका सर्वे कराने का निर्देश सभी जिलों के कलेक्टर को दिया गया है ताकि फ़सलों का मुआवजा बीमा कंपनियों से दिलाया जा सके।
साउथ ईस्ट दिल्ली से एक हैरान करने वाली तस्वीर सामने आई। वहाँ की सनलाइट कॉलोनी में कुछ लड़कों ने जमकर हंगामा किया। ये घटना 2 जनवरी की बताई जा रही है, जिसका वीडियो अब सामने आया, जिसमें दर्जनों मोटरसाइकिल सवार लड़के एक गली में उत्पात मचाते नजर आए। इन लड़कों के गली में आते ही लोग दुकान छोड़कर भाग खड़े हुए। हाथों में डंडे और धारदार हथियार लिए इन लड़कों ने दुकान को तहस नहस कर दिया। साथ ही इन लड़कों ने वहाँ खड़ी कई मोटरसाइकिलें और स्कूटरों को भी नुकसान पहुंचाया। खबर है कि इन लड़कों ने इलाके में अपना दबदबा दिखाने के लिए यह बवाल किया। हालाँकि वीडियो सामने आने के बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया। यूपी के बलरामपुर में पूर्व नगर पंचायत अध्यक्ष और समाजवादी पार्टी के नेता फिरोज पप्पू के हत्याकांड की गुत्थी को सुलझाने का दावा पुलिस ने किया और उसने इस मामले में पूर्व सांसद रिजवान जहीर के साथ उनकी बेटी और दामाद समेत छह आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया, जिन तक पहुँचने के लिए पुलिस ने 200 से ज्यादा सीसीटीवी कैमरों की फुटेज और कॉल डिटेल खंगाली, तब जाकर पुलिस के हाथ सुराग लगा। 4 जनवरी को तुलसीपुर इलाके में समाजवादी पार्टी के नेता फिरोज पप्पू की हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद से ही पूरे इलाके में आक्रोश था। ऐसे में पुलिस ने आरोपियों तक पहुँचने के लिए पूरी ताकत झोंक दी और छह दिनों के भीतर ही उसने इस हत्याकांड का पर्दाफाश कर दिया। और बताया गया कि फिरोज पप्पू की लोकप्रियता इलाके में लगातार बढ़ रही थी और दोनों ही पक्ष समाजवादी पार्टी का टिकट पाने की होड़ में लगे थे, क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है कि रिजवान जहीर अपनी बेटी के लिए समाजवादी पार्टी से टिकट चाह रहे थे, जबकि फिरोज पप्पू को भी तुलसीपुर सीट के लिए समाजवादी पार्टी से टिकट का प्रबल दावेदार माना जा रहा था। पुलिस ने दावा किया कि इसी राजनीतिक रंजिश की वजह से हत्या का षड्यंत्र आरोपियों ने रचा।
डेढ़ दो महीने पहले प्लानिंग बनी थी। अब पूर्ण पूर्णतः ये क्या कहते हैं पॉलिटिकल पॉलिटिकल महत्वाकांक्षा के तहत क्या कहते हैं ये हत्या कारित कराई गई है।
बड़ी खबर आ रही है, आईसीएमआर ने कोरोना टेस्टिंग को लेकर नियमों में बड़ा बदलाव किया और बताया कि कोरोना पॉजिटिव मरीज के संपर्क में आने वाले हर किसी को टेस्ट की जरूरत नहीं है। रवि हमारे साथ जुड़ रहे हैं। रवि, जो, जो भी कांटेक्ट में आया है किसी कोरोना मरीज के तो उसको टेस्ट की जरूरत नहीं है,
देखिए, ये नई एडवाइजरी है जिसमें ये कहा गया है कि अगर हाई रिस्क कैटेगरी में नहीं आते, मसलन अगर 60 साल की उम्र से ज्यादा आपकी उम्र है या फिर कोमॉर्बिड नहीं है तो टेस्ट की जरूरत नहीं है। ये नई एडवाइजरी
यानी कि कोई और, और कोई गंभीर बीमारी नहीं है और हाई रिस्क कैटेगरी में आप नहीं आते हैं तो टेस्ट की जरूरत नहीं है, सिर्फ आइसोलेशन करना है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, उस, उसके लिए टेस्ट की जरूरत नहीं है, यानी कि हर किसी को टेस्ट की जरूरत नहीं है अगर किसी पॉजिटिव मरीज के संपर्क में अगर आप आते हैं तो।
तो फिर वो क्या करना पड़ेगा उस केस में? वो अपने आप को क्या माने, वो अपने आप को आइसोलेट करके रखें या काम पे जाएँ?
आइसोलेट कर, आइसोलेट कर सकते हैं जिस तरीके से कहा गया है, और तीन दिन चार दिन तक मॉनिटर करें और उसके बाद किसी तरीके के सिम्टम नहीं आता है तो आप काम पर जा सकते हैं।
शुक्रिया रवि आपका।
मुंबई एयरपोर्ट से रोंगटे खड़े कर देने वाली तस्वीरें सामने आई। वहाँ विमान को टो करने वाली गाड़ी में आग लगने से हड़कंप मच गया। बताया गया कि हादसे के वक्त वो गाड़ी एयर इंडिया के विमान को खींचकर रनवे की तरफ ले जा रही थी, तभी उससे लपटें निकलने लगी। विमान से कुछ फीट की ही दूरी पर लपटें उठती देख वहाँ मौजूद कर्मचारी भी सहम गए। हालाँकि हिम्मत दिखाते हुए उन्होंने अपने स्तर पर आग बुझाने की कोशिश शुरू कर दी। तस्वीरों में कुछ कर्मचारी आग बुझाने वाले सिलेंडरों का इस्तेमाल करते नजर आए, लेकिन उनकी इस कोशिश से आग बुझने के बजाय और भड़क गई। हादसे के वक्त विमान गाड़ी के ठीक पीछे खड़ा दिखाई दिया। खबरों के मुताबिक उसमें पचासी लोग भी सवार थे। हालाँकि बाद में किसी तरह आग को बुझा लिया गया और विमान या उसमें सवार यात्रियों को कोई नुकसान नहीं पहुँचा। सौ बात की एक बात यह कि बड़े विमानों को एयरपोर्ट की पार्किंग से रनवे तक खींचकर ले जाना पड़ता है, जिसके लिए खास तरह के ट्रैक्टर का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे टो ट्रैक्टर या टग कहा जाता है। और बताया गया कि एयर इंडिया का जो विमान मुंबई से जामनगर के लिए उड़ान भरने वाला था, उसमें यात्रियों के बैठने के बाद टो ट्रैक्टर से रनवे तक पहुंचाया जा रहा था और तभी टो ट्रैक्टर में आग लग गई, जिसे थोड़ी ही देर में बुझा दिया गया। लेकिन आग लगने की वजह अभी सामने नहीं आई है। दमदमी टकसाल ने प्रधानमंत्री की तारीफ की। सिख समुदाय से जुड़े संगठन दमदमी टकसाल ने प्रधानमंत्री मोदी के उस फैसले की तारीफ की जिसमें उन्होंने 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाए जाने का ऐलान किया। ये वीर बाल दिवस गुरु गोबिंद सिंह के बेटों की शहादत की याद में मनाया जाएगा।
ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਔਰ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ।
बिहार के मधेपुरा में कोरोना वैक्सीन की 12 डोज लगवाने का दावा करने वाले ब्रह्मदेव की तलाश में पुलिस ने छापे मारे। हालाँकि वो घर पर नहीं मिले, जिसकी वजह से पुलिस को खाली हाथ लौटना पड़ा। उत्तराखंड में विधानसभा चुनाव के बीच रुड़की नगर निगम के 14 पार्षदों ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया। इनका आरोप है कि कुछ पार्षद विकास कार्यों में अड़ंगा लगा रहे हैं।
सरकार भाजपा की है यहाँ, उसके बावजूद हमारे वार्डों के विकास कार्य निरस्त किए गए।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी राज्यों को चिट्ठी लिखी और कोरोना की वजह से अस्पतालों में मरीजों की संख्या बढ़ने की आशंका जताई। ऐसे में केंद्र ने कोरोना के मामलों पर अलर्ट रहने को कहा और स्वास्थ्य सुविधाओं पर खास ध्यान देने का सुझाव दिया। लगातार बढ़ रहे कोरोना संकट की वजह से बिहार विधान परिषद को भी 17 जनवरी तक बंद कर दिया गया। आज विश्व Hindi दिवस है, जिसकी शुरुआत सरकार ने 16 साल पहले की थी।